नमस्कार, मैं चंद्रकला शर्मा, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान। आज हम सामाजिक समझौतावादी विचारक लॉक के व्यक्तिवाद पर चर्चा करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि लॉक व्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रबल समर्थक था। लॉक को उदारवाद का आधार स्तंभ भी कहा जाता है। पाश्चात्य विद्वान वाहन ने तो कहा है कि लॉक की व्यवस्था में जो है हर व्यक्ति वस्तु व्यक्ति के तारों चारों तरफ़ चक्कर काटती है। अर्थात उसने प्रत्येक वस्तु को इस प्रकार सजाकर रखा है कि व्यक्ति की संप्रभुता सुरक्षित रहे। लॉक ने जिस राजनीतिक व्यवस्था की कल्पना की थी, उसका केंद्र बिंदु उसने व्यक्ति को माना है। लॉक की व्यक्तिवाद पर हम चर्चा करें तो हम निम्न बातों को ध्यान में रख सकते हैं। जैसे लॉक की जो व्यवस्था है वह व्यक्ति केंद्रित है। लॉक ने प्राकृतिक अवस्था, सभ्य समाज, संविदा, शासन तंत्र और राज्य क्रांति सभी अपने जितने भी सिद्धांत में थे उसमें व्यक्ति को केंद्र बिंदु में रखा है। लॉक जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति की रक्षा के अधिकार प्रत्येक व्यक्ति को देता है और इन अधिकारों को वह जन्मसिद्ध, स्वाभाविक और प्राकृतिक अधिकार भी मानता है। दूसरी बात हम देखें तो लॉक ये बताता है कि व्यक्ति की नैतिक चेतना, न्याय अन्याय की भावना आदि प्रकृति पद्धत है जो उसे मानव की स्वतंत्रता का समर्थन करती है। जबकि वर्तमान में जो समाजशास्त्री है वो ये मानते हैं कि मानवीय चेतना का जो निर्माण है वो सामाजिक वातावरण में होता है और समाज से उसे नैतिक भावना मिलती है। फिर हम देखें तो लॉक के अनुसार जो है राज्य का जो उद्भव है या प्रादुर्भाव है वह व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा के लिए होता है। जैसे हम जानते हैं कि लॉक ने व्यक्ति के तीन अधिकार बताए हैं, जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति। अर्थात व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों के लिए राज्य की उत्पत्ति की जाती है और इन अधिकारों की सुरक्षा के लिए ही वह राज्य की सत्ता पर अनेक सीमाएँ भी या मर्यादाएँ भी लगाता है। मैक्सी ने लिखा है कि लॉक का कार्य राज्य की सत्ता को ऊपर उठाना नहीं बल्कि उसके प्रतिबंधों का प्रतिपादन करना है।
प्रथम तो व्यक्ति ने अपनी जिस शक्ति का त्याग किया है, वह एक व्यक्ति में नहीं, अपितु संपूर्ण समाज में निहित है। और द्वितीय शासक अर्थात उसने हॉब्स की बात राज्य को असीमित और निरंकुश अधिकार नहीं दिए हैं, बल्कि राज्य के जो अधिकार हैं उसे लॉक ने सीमित कर दिया है। इसी कारण उसके राजनीतिक सिद्धांत का केंद्र बिंदु व्यक्ति रह जाता है। लॉक के धर्म विषयक विचारों में भी हम व्यक्तिवाद को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। वह धर्म को व्यक्तिगत वस्तु मानता है और व्यक्ति को अपने अंतःकरण के अनुसार पूजा व उपासना की स्वतंत्रता प्रदान करता है। और कहता है कि धर्म जो है व्यक्तिगत नैतिकता का संबल है और विश्वास बुद्धि हृदय की पावनतम अनुभूति। लॉक ने हॉब्स की बात ही व्यक्ति के सुख को भी सर्वोच्च महत्व प्रदान किया है। उसने मानव विवेक और मानव समाज की कृत्रिमता पर आवश्यकता से अधिक बल देते हुए भी राज्य के जैविक स्वभाव की पूर्णतः उपेक्षा की है। इस आधार पर लॉक ने व्यक्ति को अपनी संपूर्ण व्यवस्था का केंद्र बिंदु बनाया है। बार्कर के अनुसार लोक में व्यक्ति की आत्मा की सर्वोच्च गरिमा स्वीकार करने वाली तथा सुधार चाहने वाली महान भावना थी जिससे वह आत्मा को परमात्मा के साथ संबंध निश्चित करने का अधिकार भी देता है। डर्निंग ने लॉक के व्यक्तिवादी विचारों के बारे में लिखा है कि उसके व्यक्तिवादी विचारों, उसके प्राकृतिक अधिकारों को राजनीतिक चिंतन के इतिहास में महत्वपूर्ण then स्वीकार किया जाए। लॉक की व्यवस्था जो है व्यक्ति केंद्रित है। इससे सहमत होते हुए भी वह व्यक्ति को पूर्ण प्रभुत्व संपन्न भी मानता है। लॉक मानता है कि व्यक्ति के जो प्राकृतिक अधिकार है, वह अपरिणीय है तो बहुमत भी उसे वंचित नहीं कर सकता, अर्थात उसको उसके प्राकृतिक अधिकारों से किसी भी प्रकार वंचित नहीं किया जा सकता। व्यक्ति जो है पूर्ण प्रभुत्व संपन्न है, उससे अपने निजी निर्णय का केवल निजी निर्णय करने का अधिकार ही नहीं है, बल्कि वह बहुमत द्वारा दिए गए आदेशों की भी, आदेशों को भी पालने के लिए, मानने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी बात हम देखें तो लॉक ने अत्याचारी शासन के विरुद्ध व्यक्ति को विद्रोह का जो अधिकार दिया है, वह भी लॉक के व्यक्तिवाद को स्पष्ट करता है। लॉक कहता है कि जब शासन अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता तो व्यक्ति या जनता को यह हक है, अधिकार है कि वह उसे शासन की शक्ति से वंचित कर दे। अंत में हम ये कह सकते हैं कि प्रारंभ के लोगों ने जो समझौता किया था, वो अपनी सुरक्षा और अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए था, जैसा कि होप्स में होप्स ने माना है। लेकिन लॉक का मानना है कि व्यक्ति जो कि एक सभ्य, सुशील और संस्कारवान और एक विवेकशील प्राणी था और उसी विवेक के आधार पर वह राज्य की प्रभुसत्ता की स्थापना करता है और राज्य की स्थापना व्यक्ति इसलिए करता है ताकि उसके प्राकृतिक अधिकार सुरक्षित रह सके। अब हम देखें तो लोक का राजनीतिक चिंतन के इतिहास में क्या महत्व और प्रभाव रहा है, उस बात पर हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले देखें तो फ्रांस और अमेरिका की जो जनक्रांतियाँ हुई और आंदोलन, जितने भी आंदोलन वहाँ हुए, उन सब पर लोक का, लोक के विचारों का प्रभाव पड़ा। अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम और सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की राज्य क्रांति के जो सिद्धांत थे, जिसमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता, व्यक्तिगत संपत्ति, जनमत स्वीकृति, बहुमत शासन, शक्ति के, शक्ति विभाजन के जो सिद्धांत थे, वो सब लोक के विचारों से ही प्रभावित थे। अमेरिका के संविधानवेताओं ने लॉक की जो बुक थी ट्रिटाइटेज, उसके आधार पर अपने संविधान के निर्माण कार्य को किया और उसके दोनों जो प्रशासन संबंधी निबंध है, वो भी अमेरिका क्रांति के पाठ्यक्रम बन गए। लोक ने ही पहली बार राज्य सत्ता सहमति पर आधारित रह सकती है, इस घोषणा पर बल दिया, जिससे ही विश्व के अधिकांश देश साम्राज्यवाद और निरंकुशवाद शासन प्रणाली का विरोध करने में सक्षम हुए। बहुमत शासन का जितना सुंदर पक्ष पोषण लोक ने किया है, उतना किसी अन्य पाश्चात्य विचारक ने नहीं। क्रांति के अधिकार का पोषण करके उसने समस्त एकतंत्रों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भारी चुनौती दी और रूसो ने उसके विचारों को भी आगे बढ़ाया। सहिष्णुता का समर्थन करके लोक ने उदारवाद को ही स्थापित नहीं किया, बल्कि तत्कालीन युग में वैज्ञानिक अन्वेषणों के द्वारा परंपरागत धार्मिक विश्वासों के प्रति एक उपेक्षा भाव को भी जगाया। लोक ने ही कार्यपालिका को व्यवस्थापिका के अधीन बनाकर संवैधानिक शासन क्रिया के समर्थन के रूप में अपने विचार हमारे सामने रखे।
सेबाइन ने लॉक के महत्व को स्पष्ट करते हुए लिखा है कि उसकी प्रतिभा की विशेषता न तो विद्वता थी और न ही उसकी तर्क शक्ति। यह उसकी अतुलनीय सहज बुद्धि थी, जिसका प्रयोग उसने दर्शन, राजनीति, आचरण शास्त्र तथा शिक्षा के क्षेत्र में उन मुख्य विचारधाराओं का एक स्थान पर संग्रह किया, जिन्हें भूतकाल के अनुभव ने उसकी समकालीन पीढ़ी को अधिक ज्ञानवान थी, जो मस्तिष्क में उसके उत्पन्न कर दिया था, उन सबको एक सूत्र में पिरोया। आज सभी देशों के संविधानों में नागरिकों के जो मौलिक अधिकारों को जो जगह दी गई है, उनकी रक्षा को जो प्रावधान किया गया है, जिसे हम वर्तमान में प्रजातंत्र उदारवाद की आधारशिला भी मानते हैं, ये सब लॉक की ही then है। आर्थिक क्षेत्र में भी लॉक ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। संपत्ति के विषय में उसने श्रम के महत्व के सिद्धांत को प्रतिपादन किया। एडम स्मिथ और रिकार्डो के मूल्य के श्रम मूलक सिद्धांत को भी उसने कार्ल मार्क्स के श्रमिक हितों के अभिवर्धन के रूप में प्रयुक्त किया। लॉक ने उदारवाद के भी प्रभाव को बढ़ाने में मदद की। शिक्षित समाज में लॉक के विचारों का अतुलनीय अभूतपूर्व योगदान रहा है। लॉक ने पहली बार व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के विभाजन के सिद्धांत का बीजारोपण किया। इसी आधार पर मॉन्टेस्क्यू ने अपने शक्ति विभाजन तथा शासन संबंधी कार्यों के त्रिवर्गीय विभाजन के सिद्धांत का विकास किया। अमेरिका के संविधान निर्माताओं ने भी लॉक और मॉन्टेस्क्यू का के सिद्धांतों का अनुसरण करते हुए ही अपने यहाँ संविधान की रचना की। पाश्चात्य राजनीतिक जगत और पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन के इतिहास में लॉक न के लॉक न केवल एक समझौतावादी विचारक था, बल्कि उसने सामाजिक, आर्थिक, दार्शनिक सभी क्षेत्रों में अपने विचारों का महत्वपूर्ण योगदान देते हुए नवीन सिद्धांतों की स्थापना के लिए मार्ग प्रशस्त किया।